हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों आर्म एंड The Man, जिसे लिखा था जीबी शॉ ने। आर्म एंड The Man में उन्होंने लव स्टोरी दिखाई है जिसमें उलटफेर है। तो कौन सी उलटफेर है, कौन किसकी फियोन्सी बनती है, सोलमेट बनती है, यह हम इस कहानी में देखेंगे। इस कहानी में एक वॉर के बारे में जिक्र किया गया है। तो सोल्जर्स की ये कहानी है और उनकी शादी किस तरह से एक दूसरे से कट जाती है और फिर मिल जाती है, यह सब हम देखेंगे। यह जो प्ले है दोस्तों, इसे थ्री एक्ट प्ले में बनाया गया था और इस थ्री एक्ट प्ले को आज हम एक्ट बाय एक्ट देखेंगे। तो आइए सबसे पहले इस प्ले के बारे में जान लेते हैं कि इस प्ले में क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी हमें। तो ये जो प्ले है दोस्तों, उसमें थ्री एक्ट प्ले है, सब मैं बता चुका हूँ। इसे लिखा गया था एटीन नाइन्टीज़ में और इसे पब्लिश कराया गया था 1894 में। यह एक ट्रांजिशनल पीरियड की प्ले है। ट्रांजिशनल पीरियड क्या होता है? तो यह वो पीरियड था जिस टाइम रोमांटिक पीरियड ख़त्म हुआ था और स्टार्ट होने वाला था मॉडर्न पीरियड। तो उस बीच को ट्रांजिशनल पीरियड कहा गया। इसमें हमें कॉमेडी भी देखने मिलेगी। तो आइए अब हम जीबी शॉ के बारे में जान लेते हैं जिन्होंने इस प्ले को लिखा है। तो जीबी शॉ का जन्म हुआ था 26 जुलाई 1856 डबलिन आयरलैंड में और इनकी मृत्यु हो गई 2 नवंबर 1950 आयोड सेंट में। इन्फ्लुएंस इन्होंने काफ़ी पोएट्स से लिया, जैसे कि वो थे हार्निक इसमें, Frederick Nietzsche, Charles Dickens, Joseph Stanislaus और जी के क्रेस्टरसन। अब जीबी शॉ के अवार्ड्स के बारे में बात कर लें तो इन्हें नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर मिला था 1925, academic award for best writer 1939 में। अब आइए हम इस प्ले को शुरुआत करते हैं। फर्स्ट एक्ट में हमें दिखाया जाता है
राइना पेटकॉफ से। यह एक लड़की है और इसकी एक माँ है जिसका नाम है कैथरीन पेटकॉफ। और ये जो माँ बेटी है वो एक दूसरे से गपशप मतलब गपशप कर रही है और बातें कर रही है एक वॉर के बारे में जो कि वहाँ चल रहा है। अब इस वॉर को नाम दिया गया है बुल्गेरियंस वॉर। अब ये लोग वॉर के बारे में क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि राइना जो है वो कर्नल की बेटी है और उसकी जो माँ है वो कर्नल की वाइफ होगी और उस कर्नल का नाम है मेजर पॉल पेटकॉफ। ये जंग में गए हैं और इन्हीं के बारे में माँ बेटी मिलकर बात कर रही हैं।
अब ये जो राइना है ना, जो कि मेजर पॉल यानी कि मेजर की बेटी है, वो उसका शादी होने वाला है, मतलब उसका फियोन्सी है सर्जियस सरोफ, और वो भी वही बुल्गारियन आर्मी में, बुल्गारियन वॉर में गया है। तो ये दोनों बात कर रही हैं कि हम दोनों के पति को मिलने वाला है वीर चक्र, क्योंकि उन्होंने बहुत ही बड़ा योगदान दिया है इस वॉर में। और अब हमें दो नई कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन करवाया जाता है, जो कि राइना और कैथरीन के घर में वर्कर यानी कि नौकर का काम करते हैं, जिसमें से एक है लौका। लौका एक खूबसूरत नौकरानी है जो कि एक अमीर व्यक्ति को फंसाना चाहती है ताकि वो अमीर बन सके। उसे ये सब घर के काम करने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और निकोला जो कि लौका के साथ काम करता है और निकोला लौका को पसंद भी करता है, पर लौका को वो बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि वो गरीब है और लौका चाहती है कि किसी अमीर को फंसा करके वो किसी तरह इस चीज़ से निकले, तो वो तो कभी निकोला को देखती तक नहीं है।
अब कहानी वापस वहीं पे आती है कि ये दोनों माँ बेटी यानी कि राइना और कैथरीन दोनों बैठकर बातें कर रहे हैं और तभी लौका की एंट्री होती है, यानी कि उनकी नौकरानी की, और वो कहती है कि बाहर वॉर के कारण काफ़ी गोलियाँ चल रही हैं और लोग हुड़दंग मचा रहे हैं, तो हम लोग को अपना घर लॉक कर लेना चाहिए।
और वो क्या करती है कि रायना के कमरे में जाकर के सारी खिड़कियाँ बंद करने लगती है। तभी पीछे से रायना आती है, अपनी माँ को वहीं बैठा दे छोड़ देती है जहाँ से वो बात कर रही होती है। और जब भी वो एंट्री लेती है अपना रूम में और कहती है कि तुम रहने दो लौका, मैं सारी खिड़कियाँ बंद कर दूँगी। अब वो रायना जो है वो खिड़की बंद करने की जगह वो आईने में देखने लगती है और तभी उसकी नज़र पड़ती है वहाँ पे रखे एक फ़ोटो फ्रेम पे, जिसमें उसके फियोन्सी की तस्वीर थी। अब इसका फियोन्सी कौन था दोस्तों, आपको नाम याद होगा?
हाँ, आपने सही गेस किया, सर्जियस शॉरॉफ। सर्जियस शॉरॉफ की पेंटिंग या फ़ोटो वहाँ पे वो देख लेती है और ख़यालों में डूब जाती है कि जब भी वो वापस आएगा मेरा फियोन्सी तो हमारी और उसकी शादी होगी। और यही ख़याल में वो खो जाती है कि वो कब वापस आएगा, वो हमसे ऐसे बात किया करता था, वैसे बात किया करता था, और इसी में वो खोने लगती है। इस कारण से उसे नींद आने लगता है, उसके ख़यालों में डूबने लगती है और उसे नींद आ जाता है। अचानक उसकी जब नींद खुलती है तो उसे लगता है कि बालकनी से कोई उसके रूम में कूदा है।
जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो वो देखती है एक सोल्जर है, पर वो सोल्जर उसके इनेमी कंट्रीज थे, यानी कि वो सर्बिया का था, बुल्गारिया का नहीं था। पर वो उसे कहता है कि मैं सर्बिया का सोल्जर हूँ, पर मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा, तुम बिल्कुल आवाज़ मत करो, मैं तुम्हें बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। और इस तरह करते करते वो लोग बातें करने लगते हैं।
बातों बातों में सोल्जर कहता है कि तुम मुझसे डर गई थी ना? तब रायना कहती है मैं तुमसे क्यों डरूंगी, मेरे पिता खुद ही एक आर्मी ऑफिसर हैं। हाँ बुल्गारिया में भले हैं वो, पर सर्बियन से भी मैं डरती नहीं हूँ। तब सोल्जर कहता है कि आर्मी की बेटी होने से नहीं होगा, तुम नहीं जानती आर्मी ऑफिसर्स कितने रूडली रहते हैं और कितने वेल बिहेव्ड होते हैं और कितने ही वो स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं हर चीज़ को, वो लोग बिल्कुल मजाक नहीं करते हैं। और ये जो वॉर चल रहा है इससे पता नहीं किसको क्या मिल जाएगा, पर ये वॉर हमें लड़नी है। सोल्जर और भी आगे बातें बताता है कि मैं गन पाउडर की जगह चॉकलेट्स लेकर चलता हूँ क्योंकि भूख ज़्यादा ज़रूरी है, कहीं हमें भूख लग गई तो क्या होगा, और बाकी सब तो गन पाउडर लेकर चल ही रहे हैं, तो मैं चॉकलेट्स लेकर चलता हूँ। राना को इस बात पर हंसी आ जाती है और कहती है कि तुम चॉकलेट्स लेकर चलते हो, तुम्हें भूख ज़्यादा ज़्यादा पसंद है, पर वॉर ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा ना। तब सोल्जर कहता है कि मैं मार काट में विश्वास नहीं करता हूँ, मैं सबसे सुलह रहना चाहता हूँ, पर मैं क्या करूँ, मैं आर्मी में आ गया। यह सब सुनकर रायना को काफ़ी बुरा लगता है कि वो सोल्जर किसी को मारना नहीं चाहता, पर उसे मारना पड़ता है। यह सब सुनकर रायना काफ़ी ज़्यादा दुख होने लगता है उसको, उसके सोल्जर के प्रति काफ़ी कंसर्न होने लगती है और कहती है कि तुम क्या चाहते हो मुझसे। तो वो कहता है कि मैं यहाँ पे रेस्ट करना चाहता हूँ। तब रायना कहती है ठीक है, मेरे कमरे में तुम रेस्ट करो, मैं बाहर जाती हूँ। तभी वहाँ पे जैसे ही रायना बाहर निकलने लगती है तब लौका दरवाज़ा ठकठकाती है। जब रायना दरवाज़ा खोलती है तो लौका कहती है कि कुछ लोग आए हैं और उनके साथ बुल्गारिया के कुछ ऑफिसर्स भी आए हैं। उन्हें शक है कि आपके रूम में कोई सर्बिया का सोल्जर आया है। अब बुल्गारियंस आर्मी वहाँ पे घुस जाते हैं तो रायना कहती है कि डरो मत, मैं तुम्हें बचा लूँगी। और ये कहते ही जो लौका होती है वो धीरे से देख लेती है कि वहाँ पे कोई है और उसका बंदूक और उसकी शूज़ साफ दिख रहे होते हैं। पर जब भी वहाँ पे वो सोल्जर्स आते हैं, उस सोल्जर्स की ताक में, वो इनेमी सोल्जर की ताक में, तो वो पूरा घर सर्च मारते हैं पर नहीं मिलता। उसके बाद रैना उन्हें जाने को कह देती है। अब ये जो सर्बियन का सोल्जर था वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। पर रैना बोलती है कि तुम डरो मत, मैं यहाँ की बहुत पावरफुल फैमिली में हूँ और कोई शक भी नहीं करेगा कि एक आर्मी मैन के घर में, एक मेजर के घर में उसका दुश्मन छुपा हुआ है, तो तुम यहाँ आराम से रह सकते हो। उसके बाद वो सर्बिया का जो सोल्जर होता है वो वहाँ पे रेस्ट करने लगता है।
अब ये जो रायना होती है ना, वो अपनी माँ को सारी बातें बताती है। तो वो जैसे ही कमरे से निकलती है, वो सबसे पहले अपने कैथरीन अपनी माँ के पास जाती है और रायना ए टू जेड बात बताती है कैसे वो सोल्जर आ गया। और कैथरीन भी उसका साथ देती है कि ठीक है, तुम चाहती हो कि वो जा खून खराबा नहीं चाहता है तो हम उनकी उसकी मदद करेंगे। तो वो लोग क्या करते हैं, उस सोल्जर्स को अपनी जो फादर की रायना जो है अपने फादर का कोट वगैरह देती है, कैथरीन भी अपने पति का वही जो उसके फादर हैं यानी कि मेजर के सारे कपड़े वपड़े देती है और उसे विदा कर देती है। अब वो जो सोल्जर्स हैं वो चला जाता है और यहीं पे फर्स्ट एक्ट ख़त्म होता है, सेकेंड एक्ट की शुरुआत हो जाती है। सेकेंड एक्ट की शुरुआत में हमें यह दिखाया जाता है कि रायना और जो कैथरीन है वो वहाँ बैठी हुई है माँ बेटी, और तभी एंट्री होती है सर्जियस और उसके साथ मेजर भी आ जाते हैं, यानी कैथरीन के हस्बैंड आ जाते हैं और रायना के पापा भी आ जाते हैं मेजर, और रायना के फियांसे भी आते हैं जिसका नाम है सरियर सर्जियस शरोफ। और सर्जियस शरोफ और रायना के बीच में कुछ बातें होती हैं। वो लोग दूसरे एक दूसरे से अपना बात बताते हैं कि हम कैसे अब शादी करेंगे, हम आपका कितना दिन से इंतज़ार कर रहे थे, रैना ऐसा कहती है। अब रैना सर्जियस से इतने अच्छी अच्छी बातें कर रही थी कि तभी रैना कहती है कि तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आती हूँ। और तभी उसे शक होता है कि जैसे ही वो बाहर गई, सर्जियस ने किसी का हाथ पकड़ा और वो और कोई नहीं लौका थी। लौका जानती थी कि सर्जियस ही उसके अमीर बनने का चाबी बन सकता है, इसलिए वो उसे उकसाने लगती है कि क्या चोरी छुपे मेरा हाथ पकड़ रहे, हिम्मत है तो मुझसे शादी करके सबके सामने हाथ पकड़ो, तब मैं मानूँ तुम्हें। तब ये सब सुनकर सर्जियस कहता है ठीक है, मैं करके दिखाऊंगा तुम्हें। और तभी रैना वापस आती है और रैना देखती है कि उसके घर में कोई आया है। तब वो बाहर निकल कर देखती है तो वहाँ पे एक सोल्जर आता है जो कि रैना के सामने आकर कहता है ये लो तुम्हारे फादर का कोट। अब रैना काफ़ी डर जाती है कि वो वापस कैसे आ गया। वो जल्दी से अपनी माँ कैथरीन को बुलाती है। कैथरीन भी काफ़ी डर जाती है कि वो सोल्जर वापस क्यों आया, हमने तो उसे चोरी छुपे किसी तरह यहाँ से भेजा था और ये सोल्जर अब वापस आ गया है, अब हम क्या करें। अब कैथरीन और रैना काफ़ी डरने लगती हैं। तभी वहाँ पे मेजर पॉल पैट्रिक की एंट्री होती है। अब पॉल पैटकॉक कौन है तो रायना के फादर हैं और वो बताते हैं कि ये मेरा एक दोस्त है, आप लोग शायद इसे नहीं जानते, यह एक कैप्टन ब्लंटचिल है। अब कैप्टन ब्लंट चिले को ये लोग देख करके काफ़ी ज़्यादा आश्चर्य होते हैं और इन्हें पता चल जाता है कि ये कोई सर्जियन वॉर का नहीं बल्कि बुल्गारिया वॉर का एक सोल्जर है। ये बातें सुनकर रैना और कैथरीन को काफ़ी ज़्यादा धक्का पहुंचता है और वो कैप्टन की ये सच्चाई सुनकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है कि हमने कुछ गलत नहीं किया, ये सोल्जर हमें ऐसा ही परखने आया होगा या कुछ कारण से आया होगा, ये हमारे इनेमी कंट्री सर्बिया का ना हो करके बुल्गारिया का ही है, यानी ये हमारे पिता का दोस्त है, मेरे पिता के साथ काम करता है। और ये सब चीज़ें सुनकर रायना और कैथरीन को काफ़ी ज़्यादा सुकून पहुंचता है कि वो लोगों ने कुछ गलत नहीं किया। अब जो मेजर पॉल पैटविक होते हैं वो कैप्टन ब्लंट्स चिले के बारे में बताते हैं कि वो उसके साथ काम करता था और भी बहुत चीज़ें उसके बारे में बताते हैं। और उनकी ये इंफॉर्मेशन देते देते इस एक्ट यानी कि सेकंड एक्ट की एंडिंग आ जाती है दोस्तों। अब स्टार्ट होगा थर्ड एक्ट यानी कि लास्ट एक्ट। अब आइए देखते हैं कि लास्ट एक्ट में क्या होता है। तो थर्ड एक्ट की जो शुरुआत होती है, थर्ड एक्ट के बारे में मैं आपको पहले बता दूं कि यहीं पे पूरा ट्विस्ट आएगा, यहीं पे घूमेगा सब चीज़ और हैप्पी एंडिंग इसी में होगी। पर ये काफ़ी छोटा एक्ट है और इस एक्ट की शुरुआत कुछ इस तरह होती है कि इसका सीन दिखाया जाता है लाइब्रेरी में। यह एक प्ले है तो उसका सीन होगा और सीन स्टार्ट होता है लाइब्रेरी में। लाइब्रेरी में रायना जो है, रायना पेटकॉफ, वो बुक्स पढ़ रही हैं जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, और वो कैप्टन ब्लंट से बात कर रही है। तभी वहाँ एंट्री होती है राना के फियांसे यानी कि सर्जियस सौरफ की, और वो कहता है कि तुम ये क्या कर रही हो, तुम इसके साथ अकेले में कैसे बात कर सकती हो, वो भी लाइब्रेरी में, तुम मुझे धोखा तो नहीं दे रही। तभी रायना को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि मैं तुम्हें धोखा दे रही हूँ, तुम मुझे धोखा नहीं दे रहे हो, और तुम जो लौका का हाथ पकड़ते हो मुझे नहीं पता है। ये सब कहा सुनी उनमें होने लगती है और सर्जियस काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है। तब कैप्टन ब्लंसले बताता है कि एक काम कीजिए, आप जिससे शादी करना चाहते हैं आप उससे कीजिए, जिससे प्यार करते हैं उससे शादी कीजिए, और रायना जिससे प्यार करती है उससे शादी उन्हें करने दीजिए। इस बात में वो लोग फाइनली पहुंचते हैं कि रायना की शादी कैप्टन ब्लसले से होगी और कैप्टन भी इसके लिए राज़ी है, और सर्जियस जो है वो कहता है कि मैं लौका से शादी करूंगा और इसके लिए लौका भी रेडी है। और इन दोनों की शादी में इनके जो पेरेंट्स यानी कि रायना के जो पेरेंट्स थे यानी कि कैथरीन पेटॉफ और कैप्टन ब्रस गेटॉफ, वो भी कहते हैं ठीक है, यानी कि मेजर यानी कि रायना के पिता मेजर को भी कोई दिक्कत नहीं है और उसकी माँ कैथरीन को भी दिक्कत नहीं है, और इन चारों का तो मर्जी से शादी हो ही रहा है। और यहीं पे यह एक्ट यानी कि थर्ड एक्ट खत्म होती है।
अब एक्ट का तो एंड हो गया है, पर आपको लग रहा होगा कि निकोला का क्या हुआ। तो निकोला को कोई नहीं मिली क्योंकि वो बेचारा गरीब था और उसकी कोई भी नहीं बनी और वो हमेशा के लिए अकेला ही रहा।
और अगर आपको ये लग रहा होगा कि रैना के पिता ने ये सब मंजूरी कैसे दे दी, तो कैप्टन सर्जियस से भी ज़्यादा अमीर था, उसके कई होटल्स चलते थे, इसलिए रैना के फादर ने उसमें शिफ्ट कर दिया कि चलो ये सर्जियस नहीं तो उससे भी ज़्यादा अमीर कैप्टन मिल रहा है हमें। एंड I hope आपके सारे कन्फ्यूज़न दूर हो गए होंगे। तो आपको मेरी ये एक्सप्लेनेशन स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जय हिंद दोस्तों।